जय हिंद दोस्तों तो आज हम देखेंगे सेट नंबर 35 अपनी 5000 प्लस MCQ MARATHON SERIES को। तो दोस्तों लेक्चर की pdf के लिए आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर किसी ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है so please subscribe the channel. तो दोस्तों आज भी क्या है कि हम अपने 10 क्वेश्चंस को अपने इस सेट में देखेंगे। तो हमारे जो क्वेश्चंस है वो 341 से 350 के बीच में रहने वाले हैं। तो यहाँ पर क्या है कि आप वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन को अटैम्प्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो हमारा आज का पहला क्वेश्चन है कह रहा है consider the following statement regarding the Svanidhi से समृद्धि प्रोग्राम। तो दोस्तों आपने देखा होगा जब कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक आया था तो यहाँ पर क्या है कि जो हमारे पीएम मोदी जी है, तो जो हमारे जो स्ट्रीट वेंडर्स थे यानी कि जो ठेली चलाने वाले लोग थे, इनके अपलिफ्टमेंट के लिए क्या है कि कुछ ये स्कीम निकाली। तो यहाँ पर क्या है कि कोविड पेंडेमिक की वजह से इनका बहुत नुकसान होता है। तो यहाँ पर इन्होंने बोला कि जो स्ट्रीट वेंडर्स हैं, तो इसकी फुल फॉर्म है स्ट्रीट वेंडर्स आत्मनिर्भर निधि। तो यहाँ पर क्या है कि दस हज़ार रुपये का लोन दिया जाएगा। तो यहाँ पर क्या है कि ये जो स्कीम्स है ये ministry of housing and urban affairs के द्वारा निकाली गई थी। तो ये स्कीम को निकाल दिया। तो अब यहाँ पर क्या है कि जो इसके अंदर में आपने देखा होगा क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया, तो एक तरीके से इसके इम्प्लीमेंटेशन को देखती है। तो ये हमने थोड़ा सा बेसिक को जाना। अब यहाँ पर क्वेश्चन को अटेम्प्ट करेंगे। कह रहा it is a central sector programme launched under the ministry of micro small and medium enterprise. तो दोस्तों स्टेटमेंट गलत हो जाएगी, याद रखना इसको महुआ ने लॉन्च करा था। तो अब यहाँ पर सेकंड कह रहा है it aims to provide social security benefit to daily wage workers. तो ये भी स्टेटमेंट गलत हो जाएगी क्योंकि यहाँ पर हमारे स्ट्रीट वेंडर्स आएगा। यहाँ पर कह रहा है third quality council of India is the implementing partner of the programme. तो ये स्टेटमेंट ठीक हो जाएगी। तो जो हमारा आंसर होगा यानी कि वो थर्ड ओनली हो जाएगा। अब सेकंड क्वेश्चन को देखेंगे। कह रहा है which of the following factor causes an increase in the population density of a particular place. Suppose करो यहाँ पर कह रहा है कि इनमें से सपोज करो ये दिल्ली है, तो हर कोई बंदा क्या है कि दिल्ली के अंदर में आना चाहेगा। तो यहाँ पर कह रहा है कि इनमें से कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो इंक्रीज करते हैं किसी भी प्लेस की पॉपुलेशन डेंसिटी को। अगर इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ मिलती है तो बिल्कुल, फर्टाइल सॉइल यानी कि बिल्कुल अगर कोई किसान वगैरह है तो वो ज़मीन की फर्टिलिटी को देख के बिल्कुल जाएगा। लैंडफॉर्म्स जैसे रिवर वगैरह हो, यहाँ पर बिल्कुल यहाँ पर लोग बाग जाना पसंद करें। एमिग्रेशन, तो एमिग्रेशन का मतलब होता है कहीं से अगर पॉपुलेशन लीव कर रही है तो ई आ गया यहाँ पर, ऐसे ई याद रखना, यहाँ पर भी ई आ रहा है तो ऐसे याद कर लेना। एमिग्रेशन से होता है जहाँ से पॉपुलेशन लीव करती है या फिर लेफ्ट करती है। और हमारा इमिग्रेशन का मतलब होता है जिसी किसी पर्टिकुलर लोकेशन पर लोग बाग एंटर करते हैं। तो एमिग्रेशन जो है हमारा नहीं होगा, तो हमारा जो आंसर होगा वो शुरू के तीन ऑप्शन होंगे, यानी कि वन टू थ्री हमारी स्टेटमेंट ठीक हो जाएगी।
थर्ड क्वेश्चन को देखेंगे, कह रहा है consider the following statement with reference to mica. तो दोस्तों इससे पहले वाली लेक्चर सीरीज में मैंने आपको बताया था जो हमारी इकोनॉमिक ज्योग्राफी है उसके अंदर में ये मिक्का, मैंगनीज, आयरन, कोल वगैरह आते हैं। तो अब यहाँ पर क्या कि जो मिक्का है ना, ये एक तरीके से इंडिया की मोनोपोली है पूरी दुनिया के अंदर में। तो इंडिया के अंदर में टोटल यानी कि पूरी दुनिया का 60% मिक्का जो प्रोडक्शन होता है इंडिया में होता है, और इंडिया में भी आंध्र प्रदेश में सबसे ज़्यादा हमको मिक्का देखने को मिलता है। तो अब यहाँ पर क्या है कि ये जो है ना एक तरीके से हमने बेसिक को जाना। अब यहाँ पर कह रहा है कि India has a near monopoly in the production of mica, producing more than half of the world's total production. बिल्कुल ठीक हो जाएगा, 60% इंडिया प्रोड्यूस करता है। कह रहा in India Rajasthan has the largest deposit of mica, गलत हो जाएगी क्योंकि यहाँ पर हमारी आंध्र प्रदेश होगी। तो मैंने आपको बताया था जैसे बॉक्साइट है, बॉक्साइट हमको कहाँ पर देखने को मिलता है, सबसे ज़्यादा ओडिशा में देखने को मिलता है। तो दोस्तों इंडिया से रिलेटेड ये पर्टिकुलर आपको पता होना चाहिए, जैसे बॉक्साइट ओडिशा में हो गया, मिक्का राजस्थान, मिक्का हमारा आंध्र प्रदेश में हो गया, कॉपर हमारा राजस्थान में हो गया। तो ये सारी स्टेट पता होनी चाहिए। थर्ड कह रहा है mica has a unique combination of elasticity, toughness, flexibility, transparency, और यहाँ पर इसको मेनली यूज़ करा जाता है इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री में। तो दोस्तों ये स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक हो जाएगा। जो हमारा मिक्का होता है ना, ये क्या है कि इसके अंदर हमको इलास्टिसिटी, टफनेस, फ्लेक्सिबिलिटी, ट्रांसपेरेंसी वगैरह देखने को मिलती है, और इसको मेनली जो है इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री में यूज़ करा जाता है। तो यहाँ पर कह रहा है कौन सी स्टेटमेंट ठीक है, तो 1 एंड 3 हमारी जो है स्टेटमेंट ठीक हो जाएगी। फोर्थ स्टेटमेंट क्वेश्चन को पढ़ेंगे, कह रहा है consider the following statement regarding manganese. तो यहाँ पर क्या है कि देखो ये भी क्या है कि हमारी मिनरल्स है। तो अब ये जो मैंगनीज है ना, आप ऐसे समझो ये हमारा फ्री एलिमेंट, यानी कि ये एकदम फ्री में नहीं मिलता, बल्कि जो हमारे आयरन ओर्स होते हैं ना, इसमें से हमको एक्सट्रैक्ट करना पड़ता है ये मैंगनीज। तो अब यहाँ पर इसकी स्टेटमेंट को पढ़ेंगे, कह रहा है it is used for the manufacture of bleaching powder and pesticides. तो दोस्तों ये स्टेटमेंट ठीक हो जाएगी क्योंकि हम इसको यूज़ करते हैं ब्लीचिंग पाउडर को बनाने में, पेस्टिसाइड्स, इंसेक्टिसाइड्स, हमारे पेंट्स वगैरह यहाँ पर बनाने में हेल्प होता है। क्या रहा है ब्राज़ील इज़ द वर्ल्ड का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है मैंगनीज और, तो दोस्तों गलत हो जाएगी। यहाँ पर जो है आप इसको ऐसे याद करना, सैम यानी कि साउथ अफ्रीका जो है मैंगनीज, यानी कि साउथ अफ्रीका सबसे ज़्यादा प्रोड्यूसर है मैंगनीज और का। अब कह रहा है, अब देखो जो इंडिया का जो एक तरीके से जो भी मैंगनीज है ना, इसका सबसे ज़्यादा यानी कि जो टू बाई थर्ड है, यानी कि जो इंडिया का 66% मैंगनीज है वो यहाँ से हम जापान को भेजते हैं, यानी कि सबसे ज़्यादा जापान हमसे मैंगनीज को प्रोड्यूस करता है। तो, तो थर्ड स्टेटमेंट हमारी ठीक हो जाएगी। तो हमारा जो आंसर होगा वो डी होगा, यानी कि 1 एंड 3। फिफ्थ क्वेश्चन को देखेंगे, कह रहा है which of the following raw materials are essential for the iron and steel industry besides iron ore and coking coal. तो यहाँ पर कह रहा है कि जो हमारी आयरन इंडस्ट्री या फिर स्टील इंडस्ट्री हो गई, तो इनमें से कौन से रॉ मटेरियल्स बहुत ज़रूरी होते हैं आयरन और, और कुकिंग कोल को छोड़ करके। तो कह रहा है option limestone, dolomite, manganese, fire clay. तो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि हमारे ना ये चारों आंसर ठीक हो जाएंगे, यानी कि हमारी आयरन और स्टील इंडस्ट्री के लिए एक तरीके से ये चारों की ज़रूरत होती है एज ए रॉ मटेरियल। तो जो हमारा आंसर होगा वो डी, यानी कि चारों स्टेटमेंट ठीक हो जाएगी। सिक्स क्वेश्चन को देखते हैं, कह रहा है consider the following statement, its main aim is to produce crops by using modern inputs to obtain higher productivity and to keep the cost जो है cost of production low. It is generally practice करा जाता है in areas of sparse population, यानी कि जहाँ पर कम पॉपुलेशन होती है। It can be either intensive और extensive. Which of the following forms of farming is being described in the above statement. तो दोस्तों फार्मिंग के बारे में बोल रहा तो आपने ज्योग्राफी में पढ़ा होगा, एनसीईआरटी में फार्मिंग क्या है हमारी बहुत डिफरेंट टाइप्स की होती है। एक होती है प्रिमिटिव फार्मिंग, एक होती है हमारी सबसिस्टेंस फार्मिंग, एक होती है कमर्शियल फार्मिंग। तो जैसे प्रिमिटिव फार्मिंग का मतलब होता है, प्रिमिटिव का मतलब होता है ओल्ड, यानी कि जो ओल्ड टाइम में, यानी कि जो ओल्ड टेक्निक्स होती थी उसकी मदद से क्या है हम फार्मिंग करते थे। सबसिस्टेंस फार्मिंग होता है कि हम वो वाली फार्मिंग करते हैं खाली अपने खुद के कंजम्पशन के लिए, यानी कि ना एक्सपोर्ट होगा ना सेल होगा। लेकिन जो कमर्शियल फार्मिंग होगी ये हम इसलिए करते हैं ताकि जो भी हमारा एक्सपोर्ट होता है उसको सोल्ड आउट कर सके। अब यहाँ पर क्या है कि ऐसे ही इसमें कह रहा है कि जो कमर्शियल फार्मिंग है इसके अंदर में क्या होता है, ये वहाँ पर करी जाती है जहाँ पर कम पॉपुलेशन होती है, और यहाँ पर क्या है कि लेबर भी कम होती है और बहुत ज़्यादा मशीन्स वगैरह का इसके अंदर में यूज़ करा जाता है। तो अब यहाँ पर इस क्वेश्चन को पढ़ेंगे। तो यहाँ पर कह रहा है कि ये जो है ना, तो इसमें मिक्स्ड फार्मिंग है, सबसिस्टेंस फार्मिंग, कमर्शियल फार्मिंग या नोमैडिक फार्मिंग। तो देखो मिक्स्ड फार्मिंग में हमको कॉम्बिनेशन देखने को मिलता है, इसमें हम क्रॉप्स भी उगाते हैं और यहाँ पर हम एनिमल रियरिंग भी करते हैं। और ये सबसिस्टेंस फार्मिंग वो फार्मिंग होती है, यहाँ पर हम खुद के कंजम्पशन के लिए चीज़ों को करते हैं। अब यहाँ पर कमर्शियल फार्मिंग जो है हमको एक तो बड़े यानी कि लार्ज स्केल पर करते हैं, और यहाँ पर क्या है कि वहाँ पर करते हैं जहाँ पर पॉपुलेशन कम हो, मशीन्स का यूज़ करते हैं। तो ये हमारा जो आंसर होगा वो सी होगा इसका, कमर्शियल फार्मिंग। सेवन्थ क्वेश्चन को देखते हैं, कह रहा है the J form sometimes mentioned in the news recently is related to. तो दोस्तों आप इसको ऐसे समझो, जो पंजाब के अंदर यानी कि इंडिया के अंदर में जो पंजाब स्टेट है, ये पहली ऐसी स्टेट बनी है, इसने क्या करा है, जो किसान है यानी कि जो फार्मर्स है ना, उसको एक तरीके से ये जे फॉर्म दिया है। तो यहाँ पर क्या है कि जो भी किसान अपने मंडीज़ में बेचते हैं, तो यहाँ पर इससे पहले क्या होता था, जो आड़ती होते थे यानी कि जो मिडल मैन होते थे या फिर जो एजेंट होते थे किसान के, ये तो ये क्या आड़ती क्या करते थे, किसानों को एक तरीके से ये बताते थे, एक फॉर्म देते थे कि हाँ भैया आपने जो भी सामान यानी कि जो आपने वीट या फिर जो राइस आपने बेची है, तो एक तरीके से एज अ प्रूफ ये होता था आढ़तिये किसानों को देते थे एज अ प्रूफ, ताकि यहाँ पर अगर किसानों को कभी इन फ्यूचर कोई लोन लेना है, सब्सिडी लेनी है या फिर जो भी बेनिफिट लेना है तो वो इस फॉर्म को दिखा करके क्या है ले सकते हैं। तो ये क्या है कि ये जे फॉर्म ये था। तो यहाँ पर कह रहा है कि ये रिहेबिलिटेशन ऑफ वॉर विक्टिम है, गलत। Sale receipt of farmers agricultural produce in mandis, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक हो जाएगी। थर्ड कह रहा है implementation of PM Shram Yogi Maandhan Yojana, fourth तो गलत हो जाएगी। आइडेंटिफिकेशन ऑफ माइग्रेंट वर्कर्स, ये गलत हो जाएगी। अब यहाँ पर एट्थ क्वेश्चन को पढ़ेंगे। कह रहा है it is a large peninsula that bridges the continent, यानी कि ये लार्ज पेनिनसुला है जो ब्रिज करता है, यानी कि जोड़ता है कॉन्टिनेंट्स ऑफ यूरोप और एशिया को। It shares a political boundary with Bulgaria in the north west. Dardanelles and Sea of Marmara and the Bosphorus Strait divide the country into two equal parts. Which of the following country is being described by the above given passage? क्या रहा है ग्रीस, साइप्रस, टर्की, रोमानिया। तो दोस्तों बहुत सिंपल क्वेश्चन है, आपने देखा होगा ये क्या है कि टर्की का मैप है। तो यहाँ पर क्या है कि ऐसे समझो ये पूरा टर्की है। अब यहाँ पर क्या है कि इसके ये एक तरीके से ईस्टर्न साइड हो गई, ये वेस्टर्न साइड हो गई। तो टर्की की जो कैपिटल है वो अंकारा, लेकिन इसका जो इस्तानबुल शहर शहर है ना, तो वो हमको इधर देखने को मिलता है। और यहाँ पर टर्की के ऊपर हमको ब्लैक सी देखने को मिलता है। तो अब यहाँ पर ये जो रास्ता आपको देखने को मिलता है ना, ये एक तरीके से बॉस्फोरस स्ट्रेट है। तो ये जो बॉस्फोरस स्ट्रेट है ना, एक तरीके से जो ईस्टर्न टर्की है और वेस्टर्न टर्की को जोड़ता है, यानी कि हम कह सकते हैं कि एशिया और यूरोप को जोड़ता है। अब ये ब्लैक सी को एक तरीके से यहाँ पर हमको साउथ साइड में सी ऑफ मारमरा देखने को मिलता है। तो हम कह सकते हैं कि ये जो स्ट्रेट ऑफ बॉस्फोरस है ये ब्लैक सी को सी ऑफ मारमरा से जोड़ता है। तो जो हमारा आंसर होगा इसमें वो टर्की हो जाएगा। अब यहाँ पर नाइन्थ क्वेश्चन को देखेंगे। Consider the following statement with reference to copper. तो दोस्तों हमने देखा कि जो कॉपर है इंडिया के अंदर में, राजस्थान के अंदर में सबसे ज़्यादा कॉपर देखने को मिलता है। अब यहाँ पर कॉपर की बात करते हैं, यानी कि इंडिया इंपोर्ट करता है कॉपर को या एक्सपोर्ट करता है। तो अब यहाँ पर क्या है कि जो कॉपर है ना, यहाँ पर इंडिया नेट इंपोर्टर रहा है कुछ पिछले सालों से, यानी कि इंडिया एक्सपोर्ट पहले क्या है एक्सपोर्ट करता था, अब एक्स सपोज करो पहले 100 यूनिट एक्सपोर्ट करता था, अब यहाँ पर क्या है कि 90 यूनिट, यानी कि थोड़ा हमारा एक्सपोर्ट कम हुआ है। लेकिन अगर हम इंपोर्ट की बात करें तो हमारा जो इंपोर्ट है वो डबल से भी ज़्यादा हो चुका है। तो याद रखना इंडिया जो है अब नेट इंपोर्टर रहा है एक्सपोर्ट के मामले में। तो अब स्टेटमेंट को पढ़ेंगे, कह रहा है India is self sufficient in copper reserves for its need, तो ये गलत हो जाएगी। In India the largest copper deposit are mainly located in Odisha, गलत हो जाएगी, राजस्थान में सबसे ज़्यादा डिपॉजिट है। Mining copper is a costly and tedious affair as copper use contains a small percentage of metal. तो दोस्तों ये स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक हो जाएगी। जो खनन करते हैं हम कॉपर की, एक तरीके से बहुत ही कॉस्टली पड़ती है ये हमारी, और इसके अंदर में मेटल वगैरह देखने को मिलते हैं। तो जो हमारा आंसर हो जाएगा वो थर्ड ओनली हो जाएगा।
अब यहाँ पर अपना आज का टेंथ क्वेश्चन को देखेंगे। कह रहा है with reference to India's solar power energy target consider the following statement. तो कह रहा है कि India currently rank second in terms of installed solar power capacity. तो दोस्तों ये गलत हो जाएगी आज की डेट में, यानी कि जो हमारा अपडेटेड डेटा है वो ये बताता है कि इंडिया फिफ्थ नंबर पर है, यानी कि सोलर पावर के मामले में जो हमारी इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है इंडिया फिफ्थ नंबर पर है। तो पहली स्टेटमेंट गलत हो जाएगी। फिर कह रहा है सेकंड स्टेटमेंट, सिंस 2011 India's solar sector has grown at a compounded annual growth rate of more than 50%। तो दोस्तों ये स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक हो जाएगी। अगर आप देखो 2011 से लेकर के 2021-22 तक, तो यहाँ पर जो हमारी सोलर एक तरीके से जो ग्रोथ हुई है इंडिया के सोलर सेक्टर की, वो अराउंड 59 टू 60 परसेंट के उससे हुई है, यानी कि मोर देन 50 परसेंट से ज़्यादा एनुअल ग्रोथ से सोलर सेक्टर बढ़ा है। तो स्टेटमेंट ठीक हो जाएगी। फिर कह रहा है third statement, India has set a target of achieving total installed capacity of 300 gigawatt by 2030 under the Jawaharlal Nehru national solar mission. तो दोस्तों ये भी स्टेटमेंट ठीक हो जाएगी। आपको पहले पता होगा कि जो हमारा इंडिया है उसने पहले टारगेट रखा था 100 गीगावाट 2022 तक, फिर उसके बाद में इंडिया ने टारगेट रखा हम 300 गीगावाट रखेंगे 2030 तक। फिर अब इंडिया ने आज की डेट में जो रखा है वो 500 गीगावाट रख रखा है कि जो हमारा टोटल रिन्यूएबल एनर्जी से जो टारगेट होगा, यानी कि रिन्यूएबल एनर्जी की बता रहा हूँ, 500 गीगावाट बनाएंगे हम 2030 तक। तो अब ये जो हमारा प्रोग्राम है ना, ये हमने जो Jawaharlal Nehru national solar mission है इसके तहत में कर रखा है। तो जो हमारा आंसर होगा वो डी, यानी कि टू एंड थ्री स्टेटमेंट हमारी ठीक हो जाएगी। सो दोस्तों ये थे हमारे आज के दस MCQ. So thank you guys.